हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस beautiful design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये design, ये पैटर्न बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा design है। इसे आप ladies के cardigan में, jacket में, gents के sweater में, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में और girls के लिए भी बना सकते हो। इसके लिए जो हमें फंदे चाहिए वो सिक्स के मल्टीपल से चाहिए और थ्री फंदे हमें एक्स्ट्रा चाहिए, तो पैटर्न अच्छे से हमारा सेट हो जाएगा। छः छः के मल्टीपल से डालेंगे, तीन फंदे एक्स्ट्रा ले लेंगे। तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं इस design को बनाना।
एक बार ये देखिए मैंने ना सैंपल बनाकर देखा था। अब इन्हीं फंदों पर मैं दोबारा से आपको आगे बनाकर दिखाऊँगी। आपने सोचना है नीचे बॉर्डर बना हुआ है, बॉर्डर बनाने के बाद ये हम design डालेंगे। और इसमें हमने जो फंदे डाले हैं मैंने 21 फंदे डाले हैं। ये design तो सच में बहुत प्यारा है। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में, ये नहीं सोचना है कि इस शॉर्ट cardigan में ही डलेगा। आप ladies के लिए jacket वगैरह बना रहे हो ना, तो किसी भी फुल cardigan में, jacket में, किसी भी प्रोजेक्ट में इसे डाल सकते हो। तो इसकी जो फर्स्ट रो आपने सीधी तरफ से बनानी है, पहले फंदे को उतार देना है। ये एस्ट्रिच का फंदा हमारा, फिर ये एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा ये, एक ये, इन दोनों फंदों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब यहाँ पर हमने जाली डालनी है, ये एक फंदा सीधा। अब फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, पीछे से सिलाई डालेंगे, इन दो फंदों में दो का एक कर देंगे इस तरह से। अब इस एस्ट्रिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक ये छह फंदे हमारे कंप्लीट हो गए हैं। इन्हीं छह फंदों को हमने बार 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 रिपीट करते जाना है। दोबारा से इन्हीं छह फंदों को बनाएंगे। देखिए कैसे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये एक फंदा ये एक ये, दोनों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद धागा अपनी तरफ किया, इस एक फंदे को सीधा बनाएंगे। यहाँ पर हमने जाली डाल दी, ये फंदा सीधा, धागा फिर से अपनी तरफ करना है क्योंकि फिर से जाली डालनी है। इस फंदे को ऐसे सीधा किया, इन दोनों में सिलाई डाली, पीछे से दो का एक कर देंगे। ठीक है, फिर से इसी design को रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, आगे से सिलाई डालेंगे, इन दो फंदों में दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे, ये फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ फिर से जाली डालेंगे, इस फंदे को ऐसे सीधा करेंगे, दो फंदों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे। लास्ट में ये दो फंदे हैं, धागा अपनी तरफ करते हुए एक उल्टा एक सीधा बना देना है हमने। इसी तरह से आपने इस design की फर्स्ट रो पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब सेकंड रो उल्टी तरफ से, उल्टी तरफ से जो फंदे हमें जैसे दिखाई दे रहे हैं वैसे बनाने हैं और ये design हमारा उल्टी तरफ से कुछ इस तरह से बनकर आएगा।
पहले फर्स्ट फंदे को हमने उतारना है। फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद अब धागा दूसरी तरफ, ये हमने सीधी तरफ से उल्टा फंदा बनाया था, देखिए उल्टी तरफ से इस फंदे को हम सीधा बना लेंगे। एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। अब ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पांच फंदे उल्टे। अब इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जो हमारे ये छह फंदे हैं, इन्हीं छह फंदों को आपने पूरी सिलाई में रिपीट करते जाना है। धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, ये लास्ट का एक फंदा जिसे उल्टा बना देंगे। ऐसे करते हुए हमने ये पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब थर्ड रो हमारी सीधी तरफ से, इस फर्स्ट फंदे को उतारिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे। एक फंदा उल्टा बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ, ये पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक ये छह फंदों का design है, इन्हीं छह फंदों को आपने रिपीट करते जाना है। एक फंदा उल्टा, पांच फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, पांच फंदे सीधे। दोबारा से रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ। फिर से देखिए उल्टे फंदे को उल्टा बनाएंगे और ये पांचों फंदों को सीधा बना लेंगे। फिर लास्ट में ये दो फंदे हैं जिसमें से एक फंदा उल्टा एक सीधा। ऐसे करते हुए हमने design की तीसरी सिलाई थर्ड रो पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो फोर, फोर्थ रो हमारी उल्टी तरफ से, इस फर्स्ट फंदे को उतारिए, धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, ये एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, ये पांच फंदे उल्टे। ये पूरी रो हमने इसी design को रिपीट करते हुए बनानी है। दो, तीन, चार, पाँच। ये फंदे हमें जैसे दिखाई दे रहे हैं उल्टी तरफ से सेम वैसे ही बनेंगे। धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा दिखाई दे रहा है, इसे सीधा, धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे उल्टे। लास्ट का एक फंदा ये सीधा, एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए हमने ये पूरी रो बनाकर फोर्थ रो कंप्लीट कर ली है। चार सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई। ये पांचवी रो है हमारी सीधी तरफ़ से फिफ्थ रो। तो देखिए इसे कैसे बनाएँगे। इस फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे। अब ये वाला design थोड़ा हमारा चेंज होगा, ठीक है। ये ये वाला design देखिए, यहाँ पर आधी डब्बी, यहाँ पर आधी डब्बी, यहाँ पर और यहाँ पर पूरी डब्बी डलेगी। तो उसके लिए ये फ़र्स्ट फंदा उतारा है। इस उल्टे फंदे को हमने इस बार सीधा बनाना है। अब धागा अपनी तरफ़ करना है, यहाँ पर जाली डाली है, इस फंदे को ऐसे सीधा करेंगे, दोनों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे और जाली भी साथ में हमने डाल दी यहाँ पर। अब धागा अपनी तरफ़, अब ये बीच वाला जो हमारा फंदा है ना, इसके दोनों तरफ़ हमने जाली डाली थी, इस फंदे को हमने उल्टा बनाना है इस तरह से। धागा दूसरी तरफ़, अब जैसे हमने फ़र्स्ट रो डाली थी आगे सेम वही design डलेगा। आगे से सिलाई डालेंगे इन दो फंदों में, दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस उल्टे फंदे को सीधा बनाएँगे जाली डालते हुए। इसके दोनों तरफ़ हमारी अब जाली डलेगी। फिर से धागा अपनी तरफ़ इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, दोनों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे। अब हमने इस फ़र्स्ट एज स्टिच को छोड़ दीजिए, एक फंदा सीधा बनाया, जाली डाली, इस फंदे का फेस ठीक कर कर सीधा कर कर दो का एक कर दिया, फिर एक फंदा उल्टा, आगे से सिलाई डाली दोनों फंदों में दो का एक कर दिया, जाली, एक फंदा सीधा, जाली, फिर से दो का एक किया। अब इसी design को बार बार हमने रिपीट करना है, तो धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ़, आगे से सिलाई डालेंगे, दो फंदों में दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ़, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़, इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, दोनों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ़, फिर से एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ़, आगे से सिलाई डालेंगे, इन दोनों फंदों में दो का एक कर दिया, धागा अपनी तरफ़, इस फंदे को सीधा बनाएँगे, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा। ऐसे करते हुए हमने ये पूरी रो बना लेनी है। रो हमारी बिल्कुल फ़र्स्ट रो की तरह ही बनी है, बस ये आधी डब्बी यहाँ पर, आधी डब्बी यहाँ पर डालने के बाद हमने एक फंदा ये उल्टा बनाने के बाद ये इन फंदों को छोड़िए, ये एक दो तीन चार, ये स्टिच, ये ये ये, इन फंदों को छोड़ेंगे यहाँ से यहाँ तक, ये सेम वही design डला है हमारा। उल्टी तरफ़ से ये हमारी सिक्स्थ रो है, तो उल्टी तरफ़ से देखिए कैसे बनाना है। इस फ़र्स्ट फंदे को पहले हमने उतारना है। अब ये एक, ये दो, ये तीन फंदे हमारे उल्टे। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, ये सीधा फंदा हमारा सीधा बनेगा। अब धागा अपनी तरफ फिर से पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। फिर धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ एक, दो, ये तीन फंदे उल्टे और ये एस स्टिच भी हमारा उल्टा। ऐसे करते हुए हमने पूरी सिक्स रो बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो सेवन हमारी सीधी तरफ से बनेगी। इस फर्स्ट फंदे को उतार लेंगे। रो सेवन में जो फंदे हमें जैसे दिखाई दे रहे हैं सेम वैसे ही बनाते जाना है। ये एक, ये दो, ये तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ फिर से ये पांच फंदे सीधे, चार, पाँच, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए ये पूरी रो हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब उल्टी तरफ से भी जो फंदे हमें जैसे दिखाई दे रहे हैं सेम टू सेम वैसे ही बनाते जाएंगे। एक फंदा उतारेंगे, तीन फंदे हम उल्टे बना लेंगे, फिर धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, पांच फंदे, तीन फंदे उल्टे, ये लास्ट एस स्टिच का फंदा भी उल्टा। ऐसे करते हुए ये हमारी आठ सिलाइयाँ बनकर कंप्लीट हो गई हैं। तो ये पैटर्न भी हमारा एट रो का पैटर्न है, आठ सिलाइयों का ही ये design है। इसके बाद इसकी फर्स्ट रो आपने बनानी है। तो फर्स्ट रो जैसे मैंने आपको बताई है वैसे ही डलेगी। इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा दूसरी तरफ इन दो फंदों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देना है। धागा अपनी तरफ यहाँ पर जाली डालेंगे, फंदे को सीधा, धागा अपनी तरफ इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा करना है, दोनों में सिलाई डालनी है, पीछे से जाली डालते हुए दो का एक कर देना है। इसी design को पूरी सिलाई में रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ दो फंदों में सिलाई डाली, आगे से दो का एक कर दिया, फिर धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ फिर से जाली डालेंगे, इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, दोनों में सिलाई डाली, पीछे से दो का एक कर दिया, धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे, फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ इस फंदे को उतारकर सीधा करेंगे, दोनों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे। फिर लास्ट में ये दो फंदे बचेंगे, एक फंदा उल्टा एक सीधा बनाते हुए ये पूरी रो मैंने ये दोबारा से आपको रिपीट करके दिखा दी है। तो इसी पैटर्न को बनाइए और इतना सुंदर cardigan बनकर आपका तैयार हो जाएगा।
इस तरह से आपका beautiful design बनकर रेडी हो जाएगा। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। Bye bye, have a nice day.